नमस्कार, LEARNING MANTRA के अभ्यास सीरीज में आपका स्वागत है। नागरिक शास्त्र अभ्यास के आज हम पांचवें वीडियो में हैं। इसके अंतर्गत हम आज कुल 75 क्वेश्चन का अभ्यास करेंगे जो आपके प्रवक्ता परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 50 तक देखा था। आज हम क्वेश्चन नंबर 51 से अपने अभ्यास सीरीज को प्रारंभ कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 51 में है, अमेरिकी संघीय व्यवस्था के शक्ति विभाजन में गणना और अवशेष का सिद्धांत संबंधित है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा संघ और राज्य के बीच शक्तियों के वितरण से। व्याख्या के तौर पर आप देखिए कि अमेरिका में शक्ति विभाजन के संबंध में गणना और अवशेष के सिद्धांत को अपनाया गया, जिसके अंतर्गत केंद्रीय सरकार और इकाइयों की सरकारें इन दोनों पक्षों में से किसी एक पक्ष की शक्तियों की गणना करके उन्हें निश्चित कर दिया जाता है और शेष सभी शक्तियां दूसरे पक्ष को दे दी जाती हैं। संविधान के अंतर्गत केंद्रीय सरकार की शक्तियों की गणना की गई है और अवशेष शक्तियां राज्य को प्रदान कर दी गई हैं। क्वेश्चन नंबर 52, ब्रिटेन का प्रधानमंत्री मनोनीत होता है, चयनित होता है, निर्वाचित होता है या फिर नियुक्त होता है। तो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री जो है वो नियुक्त होता है। सैद्धांतिक रूप में प्रधानमंत्री की नियुक्ति सम्राट के द्वारा की जाती है, लेकिन व्यवहार में लोक सदन के बहुमत दल के नेता को ही सम्राट के द्वारा प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त किया जाता है। इसी तरह से आप इसकी तुलना अपने देश के प्रधानमंत्री के पद से कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 में है, निर्वाचन आयोग निम्नलिखित में से किसके अधीन कार्य करता है? तो निर्वाचन आयोग किसके अधीन कार्य करता है? तो निर्वाचन आयोग इनमें से किसी के अधीन काम नहीं करता है। आपको बताते चलें कि भारतीय संविधान में निर्वाचनों के अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण को निर्वाचन आयोग में निहित करके उसे अनुच्छेद 324 के तहत एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय के रूप में मान्यता दी गई है। इस तरह से इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि निर्वाचन आयोग एक स्वतंत्र निकाय है। क्वेश्चन नंबर 54 में है, संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य अपने पद पर रहता है। जो लोक संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य होता है वो कितने दिनों तक अपने पद पर काम कर सकता है? यहाँ पर आपको सही जवाब देना है। आंसर इसका हो जाएगा डी, 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु तक जो भी पहले पूरा हो। इस प्रकार सही जवाब होगा डी।
अनुच्छेद 316 का दूसरा खंड कहता है कि संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने तक या पद ग्रहण की तारीख से छह वर्ष की अवधि तक तथा राज्य आयोग का या संयुक्त आयोग का सदस्य बासठ वर्ष की आयु पूरी करने तक या पद ग्रहण करने से छह वर्ष तक जो भी पहले पूरा होगा अपना पद धारण करेगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 55 में आपको दो लिस्ट दी गई है, लिस्ट वन और लिस्ट टू को एक साथ सुमेलित करना है। सुमेलित करने के बाद कूट की सहायता से अपने सही जवाब देना है, तो इसको आप एक बार पढ़ लेंगे। यहाँ पर लेखक के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय, मौलाना आज़ाद, सुभाष चंद्र बोस दिया है। फिर इसके साथ Young India, at the feet of Mahatma Gandhi, the Indian struggle, India wins freedom, ये चार पुस्तकों के नाम दिए गए हैं। इनको सही सही जब आप मैच करवाएंगे तो आंसर आपको सही वाला मिल जाएगा, विकल्प संख्या बी। क्वेश्चन नंबर 56 में है, निम्नलिखित में से किसका सही मेल नहीं है। यहाँ पर राजनीतिक विचारक और उनकी पुस्तकों का नाम दिया गया है, तो यहाँ पर कौन सा सही सुमेल नहीं है, तो आंसर आपका इसमें हो जाएगा ए, पॉलिटिक्स ऑस्टिन की पुस्तक है, <clears throat> जबकि पॉलिटिक्स जो है वो अरस्तु की रचना है। ऑस्टिन ने लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस्प्रूडेंस की रचना किया था। क्वेश्चन नंबर 57 में है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर आपको कुछ नियम दिए गए हैं और उसके विचारक संबंधित दिए गए हैं। सही जवाब आपका होगा सी, लोकतांत्रिक आत्मनियंत्रण लेनिन का, तो इसमें से ये सुमेलित नहीं है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि लेनिन ने दलीय संगठन के सिद्धांत का निरूपण करते हुए लोकतांत्रिक केंद्रवाद शब्द का प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर 58 में है, राज्य की उत्पत्ति के ऐतिहासिक सिद्धांत के तत्व किसमें पाए जाते हैं, तो सही जवाब होगा इसका ए, रक्त संबंध, धर्म, युद्ध और राजनीतिक चेतना। क्वेश्चन नंबर 59 में है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक व्यवस्था के निवेश कार्य में सम्मिलित नहीं है। इस तरह से इसका सही जवाब होगा बी, राजनीतिक विकास। क्वेश्चन नंबर 60 में है, निम्नलिखित में कौन राजनीति शास्त्र के अध्ययन का परंपरागत उपागम है। ये सवाल आपसे कई बार पूछा गया है, तो इस सवाल के लिए आप तैयार रहिएगा। साथ में मैं आपको अभ्यास सीरीज के साथ साथ में कुछ गेस क्वेश्चन भी बताते चलूँगा जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 60 का जो आंसर होगा वो होगा बी, व्यवस्था उपागम। अगर आपको किसी सवाल में ज़रा सा भी डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन में हमको ज़रूर लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर 61 में है, राजनीति समाज में मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन से संबंधित है। राजनीति की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? सही जवाब होगा A, David Easton. David Easton ने केटलिन और लासवेल के प्रतिपादन की कमियों को दूर करने के प्रयास से अपना अलग विचार प्रस्तुत करते हुए कहा था कि राजनीति शास्त्र राजनीतिक समाज में मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन से संबंधित है। ऐसे में डेविड ईस्टन ने संघर्ष पर बल न देकर मूल्यों के निर्धारण को राजनीति शास्त्र का केंद्र बिंदु माना है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 62 है। सवाल पूछा गया है कि किसके विचार में राज्य की छोटी परिधि सामाजिक विकास में व्यवधान बन जाती है। सवाल एक बार फिर सुनिएगा, किसके विचार में राज्य की छोटी परिधि सामाजिक विकास में व्यवधान बन जाती है? सही जवाब इसका हो जाएगा B, Lord Acton. Question number 63 में है, कल्याणकारी राज्य मूलतः संश्लेषण है किसका? तो ये सवाल भी आपको मैं पहले भी पूछ चुका हूं, तो इसका सही जवाब आप दीजिए। सही जवाब होगा ए, उदारवाद और समाजवाद। क्वेश्चन नंबर 64 में है, राज्य के प्रभावकारी कार्य का क्षेत्र आवश्यक रूप से बाधाओं को दूर करना प्रतीत होता है। इनमें से कौन सा कथन ये किस विचारधारा से संबंधित है? सही जवाब आपका होगा बी, उदारवाद से। व्याख्या के तौर पर आप देख सकते हैं कि जो कथन है ये ग्रीन का कथन है, बाधाओं की दूर करना। <coughs> ग्रीन ने रूसो, कॉन्ट और हीगल जैसे आदर्शवादी विचारकों की शिक्षाओं का अनुसरण करते हुए उदारवाद की परंपरा को कल्याणकारी राज्य की दिशा में आगे बढ़ाया है। क्वेश्चन नंबर 65, राज्य को सकारात्मक रूप से प्रतियोगिता को बढ़ावा देना चाहिए और केवल गैर जबरदस्ती वाले सेवा कार्य करने चाहिए। यह कथन किसका है? तो ये कथन है क्वेश्चन नंबर 65 में यह कथन है ए, हेयक का। विकल्प आपका इसमें ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 66 में है, संप्रभुता की सत्ता पर निम्न में कौन सा एक प्रतिबंध जीन बोंदा स्वीकार करता है? सही जवाब होगा प्रकृति और ईश्वर के कानून को। <coughs> क्वेश्चन नंबर 67 में है, निम्न में से किसने राज्य के कार्यों को सृजनात्मक और निषेधात्मक में विभक्त किया है? तो सृजनात्मक और निषेधात्मक में विभक्त करने का काम जे एस मिल ने किया है। आंसर इसमें आपका सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 68 में है, निम्न कथनों में से कौन सा कथन राज्य की उत्पत्ति के विषय में मार्क्सवादी सिद्धांत को स्पष्ट करता है? सही जवाब इसमें हो जाएगा सी, राज्य की उत्पत्ति उत्पादन के शोषण परक संबंध के रक्षार्थ हुई है। आंसर इसका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 69 में है, <coughs> माइका सॉरी मैकाइवर के अनुसार राज्य के कार्य राज्य के क्या कार्य होने चाहिए? मैकाइवर ने राज्य के क्या कार्य बताए हैं, इस तरह से इसको समझ सकते हैं। सही जवाब होगा ए, व्यवस्था, सुरक्षा, संरक्षण और विकास। आंसर इसमें ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 70, राज्य का कार्य नैतिकता की अभिवृद्धि करना नहीं है, लेकिन सद्जीवन के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर करना है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है नौ प्रत्ययवादियों का। आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 71 में है, लास्की ने संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत की अनेक आधारों पर आलोचना की है। निम्नलिखित में से कौन सा आधार उनमें से नहीं है? तो इनमें से जो आधार नहीं है वो है आर्थिक आधार। आंसर डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से किस एक वक्तव्य में बहुलवाद अंतर्निहित है? किसमें बहुलवाद अंतर्निहित है? चार आंसर आपको दिए गए हैं, सही जवाब आपका होगा सी, क्योंकि समाज संघात्मक है इसलिए सत्ता भी संघात्मक होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 73 में है, संप्रभुता की एकलवादी अवधारणा प्रधानता स्वीकार करती है किसकी? तो संप्रभुता की एकलवादी अवधारणा जो है वो स्थापित विधि की अवधारणा को स्वीकार करती है। आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 74, किसने निरंकुश एकलवाद और ठोस एकलवाद को विभेदित किया है? तो निरंकुश एकलवाद और ठोस एकलवाद को विभेदित करने का काम किया है मैबॉट। आंसर इसमें ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 75 में है, मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ क्या है? मार्क्सवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद का अर्थ क्या है? तो आंसर इसमें होगा बी, इतिहास की आर्थिक व्याख्या।
मार्क्स द्वारा आर्थिक आधार पर की गई इतिहास की आर्थिक व्याख्या से हमारा यहाँ पर तात्पर्य मार्क्स द्वारा प्रतिपादित इस तथ्य से है कि मानव समाज के विकास का इतिहास किन्हीं दैवी परिस्थितियों के कारण नहीं बल्कि भौतिक और आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार होता है और उस विकास के कुछ निश्चित वस्तुगत नियम भी होते हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 76 आपके सामने है। कानून असीम संप्रभुता संपन्न के निर्देश की अभिव्यक्ति नहीं है, वह सामाजिक सुदृढ़ता की व्यवस्था है। यह विचार किसका है? आसान सा सवाल है, स्टेटमेंट आपको याद रखना है। आंसर इसमें हो जाएगा डी, सॉरी बी, डिग्बी का। एक बार फिर से सुने, डिग्बी ने कहा था कानून असीम संप्रभुता संपन्न के निर्देश की अभिव्यक्ति नहीं है, वह सामाजिक सुदृढ़ता की व्यवस्था है। किसका कथन है ये? डिग्बी का। क्वेश्चन नंबर 77 में है, राजनीतिक समाजवाद का उद्देश्य क्या है? राजनीतिक समाजवाद का उद्देश्य जो है वो है समानता पर आधारित समाज की स्थापना। Answer C. Question number 78 में है, सर्वहारा वर्ग के अधिनायकत्व को किसने समाजवाद की राज्यवादी मिथ्या कहा है? सही जवाब होगा बी, स्टोजानोविक ने। क्वेश्चन नंबर 79 में है, आधुनिक व्यक्तिवाद स्वतंत्रता की मांग करता है, किसके लिए करता है? सही जवाब होगा समूह के लिए, आंसर ए। क्वेश्चन नंबर 80 में है, एक समसामयिक मार्क्सवादी विचारक जिसने मार्क्सवाद के मानवतावादी सिद्धांत को चुनौती दी और उसकी संरचनात्मक व्याख्या पर बल दिया, वह कौन था? सही जवाब आपका होगा लुई आल्थुसर ने, विकल्प सी। क्वेश्चन नंबर 81 में है, उदारवाद का मूल सिद्धांत क्या है? तो उदारवाद का मूल सिद्धांत है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 82 में है, किसका विश्वास था कि अराजकतावाद मनुष्य के नैतिक विकास का प्राकृतिक लक्ष्य है? आंसर होगा ए, टॉलस्टॉय, विकल्प ए। क्वेश्चन नंबर 83 में है, ब्रिटेन की बेवरिज रिपोर्ट ने किस सिद्धांत का समर्थन किया था? तो ब्रिटेन की बेवरिज रिपोर्ट ने कल्याणकारी राज्य का सपोर्ट किया था, कल्याणकारी <coughs> राज्य का समर्थन किया था। आंसर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 84 में है, अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख सिद्धांत। ये बहुत ही आसान और बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। आंसर इसमें आपका सी सही हो जाएगा। व्यक्तियों की गणना कैलकुलस का निरूपण करता है, जो व्यक्तियों के अधिकतम सुख में सामंजस्यता लाकर सुख के कुल योग का निर्धारण करता है। आंसर इसमें सी सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 85 में है, मैकफर्सन को स्वतंत्रता के एक नवीन विचार के प्रतिपादक के रूप में माना जाता है, यह विचार क्या है? तो इसका सही जवाब होगा सृजनात्मक स्वतंत्रता। आंसर इसमें डी सही होगा। अगर आपको किसी सवाल में ज़रा सा भी डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 86 में है, उदारवादी जनतंत्र के लिए निम्न में से किसका होना अनिवार्य है? तो उदारवादी जनतंत्र के लिए मुख्य रूप से राजनीतिक दल का होना आवश्यक होता है। आंसर ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 87 में है, किसके अनुसार प्रजातंत्र काले रक्षकों का कुलीन तंत्र है? सही जवाब होगा टेलीरैंड, विकल्प संख्या बी। क्वेश्चन नंबर 88 में है, सीले, ऑस्टिन, लिंकन और डाइसी के अनुसार प्रजातंत्र का विचार कैसा है? तो इनके अनुसार <coughs> सॉरी प्रजातंत्र का जो विचार है वो है सरकार का एक स्वरूप। विकल्प यहाँ पर आपका सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 89 में है, स्वतंत्रता के तीन प्रकारों के बीच बार्कर ने विभेद किया है, वे कौन से हैं? तो बार्कर ने स्वतंत्रता का वर्गीकरण जो किया है वो नागरिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता और राष्ट्रीय स्वतंत्रता के रूप में किया था। इसमें आपका सही जवाब होगा सी, नागरिक, राजनीतिक और आर्थिक। क्वेश्चन नंबर 90 में है, भेद सिद्धांत या रॉल्स का न्याय सिद्धांत भी इसको कहते हैं, उससे क्या तात्पर्य है? यानी कि रॉल्स का न्याय सिद्धांत आपसे पूछा गया है, क्या होता है? सही जवाब आपका हो जाएगा इसमें सी, आय और संपदा की असमानताएँ उसी स्थिति में उचित मानी जा सकती हैं यदि वे न्यूनतम लाभान्वित के लिए अधिकतम लाभकारी हों। विकल्प यहाँ पर सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 91 में है, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो इसमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो संपत्ति उपकरण के रूप में अरस्तु। क्वेश्चन नंबर 92 में है, किनके नाम संपत्ति के आदर्शवादी विचार से संबंधित हैं? तो संपत्ति के आदर्शवादी <coughs> विचारक जो हैं वो हैं ग्रीन और कांट। विकल्प यहाँ पर बी सही हो रहा। क्वेश्चन नंबर 93 में है, निम्न विचारकों में किसने प्राकृतिक अधिकारों को मनोवैज्ञानिक रूपक से रूपक के साथ मिलाया था? सही जवाब होगा बी, स्पेंसर ने। क्वेश्चन नंबर 94 में है, लास्की के अनुसार निम्न में कौन सी एक अधिकारों के उपयोग के लिए महत्वपूर्ण शर्त है? सही जवाब इसमें हो जाएगा ए, राज्य को केंद्र सॉरी राज्य को विकेंद्रित होना चाहिए। सही जवाब होगा ए।
क्वेश्चन नंबर 95 में है, निम्न में से किस विचारक ने राजनीतिक क्षय का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो राजनीतिक क्षय का सिद्धांत जो प्रतिपादित किया था वो थे एस हंटिंगटन ने। आंसर इसमें ए सही होगा। क्वेश्चन 96, राष्ट्र एक धर्म है जो ईश्वर प्रदत्त है, यह कथन किसका है? तो सही जवाब इसमें होगा बी अरविंद घोष का। क्वेश्चन नंबर 97, स्वतंत्र व्यक्ति वह है जो लोहे की जंजीरों में जकड़ा नहीं है, न जेल में बंदी है, न दंड के भय से एक दास की भांति आतंकित है, चील की भांति उड़ान न भर सकने या व्हेल की भांति तैर न सकने को स्वतंत्रता का अभाव नहीं कहा जा सकता है। हेल्वेटियस यह अवधारणा स्वतंत्रता की कौन सी है? तो इसमें आपको सही जवाब जो देना है वो आपका होगा सी, ऐसे आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के अवरोधों का अभाव मानती है जो वैयक्तिक क्रिया में बाधा डालते हैं। क्वेश्चन नंबर 98 में है, निम्नलिखित में निम्नलिखित निम्नलिखित अवधारणाओं के विषय में ग्रीन की प्राथमिकता का निर्धारण करिए, चेतना, राज्य, अधिकार, स्वतंत्रता। तो इसमें से जब ग्रीन की प्राथमिकता का निर्धारण किया जाएगा तो सही जवाब आपका होगा ए, पहले वन फिर फोर फिर थ्री उसके बाद टू। क्वेश्चन नंबर 99, किसने राज्य को मानव मस्तिष्क का वृहद रूप कहा है? तो सही जवाब इसमें हो जाएगा डी, प्लेटो ने कहा है राज्य को मानव मस्तिष्क का वृहद रूप। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड में है, वह कहता है कि ज्ञानवर्धक अराजकतावाद की स्थिति जहां हर कोई स्वयं अपना शासक है वह कौन है? तो सही जवाब इसमें होगा बी, प्रिंस क्रॉपटिन। आंसर इसमें बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 101 में है, उसका सामाजिक अनुबंध विवेक की विजय का प्रमाण है न कि ठोस आवश्यकता का। यह कथन किसके विषय में सही है? तो इसका सही जवाब होगा लॉक, विकल्प सी। क्वेश्चन नंबर 102, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हॉब्स पर लागू नहीं होता है? तो हॉब्स पर लागू नहीं होने वाला जो कथन है वो है सी, लोग अपना शासक नियुक्त कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अरस्तु हॉब्स के समझौते से स्पष्ट है कि समझौते से उत्पन्न शासक व्यवस्था निरंकुश है। इसमें व्यक्तियों को शासन के विरुद्ध कोई अधिकार प्राप्त नहीं होता है। व्यक्तियों का कार्य केवल शासन की आज्ञा का पालन करना ही है, क्योंकि शासक समझौते में शामिल नहीं था। हॉब्स सीमित राजतंत्र को स्वीकार नहीं करता। अगले सवाल में क्वेश्चन नंबर 103 में पूछा गया, ग्रीन के मतानुसार स्वतंत्रता के मार्ग में तीन सबसे बड़ी बाधाएं कौन सी हैं?
तो ग्रीन के अनुसार तीन सबसे बड़ी बाधाएँ जो स्वतंत्रता के मार्ग में होती हैं वो हैं अनभिज्ञता, दरिद्रता और नशाखोरी। आंसर इसमें सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 104, मैकफरसन ने लॉक की प्राकृतिक अवस्था को क्या कहा है? मैकफरसन ने लॉक की प्राकृतिक अवस्था को क्या कहा है? तो इसका सही जवाब होगा प्राकृतिक शांति अवस्था। क्वेश्चन नंबर 105, प्राकृतिक अवस्था का वर्णन करने में अज्ञान का आवरण की संकल्पना का प्रयोग किसने किया? सवाल आपको समझ में आया होगा कि अज्ञान का आवरण नाम की जो संकल्पना है उसका प्रयोग किसने किया है? तो सही जवाब आपका होगा डी, जॉन रॉल्स ने। क्वेश्चन नंबर एक सौ <coughs> क्वेश्चन नंबर 106 में है, विधि के शासन वाक्यांश में प्रयुक्त विधि पद का अभिप्राय क्या है? तो विधि पद का जो अभिप्राय है वो है प्राकृतिक विधि। आपको याद भी आ रहा होगा कि इसमें से अधिकांश सवालों को मैं पहले करवा चुका हूं, तो इसलिए सवाल को जब मैं पढ़ रहा हूं तो आपको वो तुरंत क्लिक करना चाहिए कि इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात में संसदीय शासन प्रणाली के बारे में पूछा गया है। कहा गया संसदीय शासन प्रणाली में, यानी कि संसदीय शासन प्रणाली की विशेषताओं को एक तरीके से पूछा गया है। तो सही जवाब इसमें आपका होगा सी, कार्यपालिका संवैधानिक अध्यक्ष और वास्तविक अध्यक्ष में विभाजित होती है। विकल्प इसमें सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 108 में है, संघीय सरकार का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है। संघीय सरकार का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण जो है वो है संघ और राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का विभाजन करना। क्वेश्चन नंबर 109 में है, संघवाद एक राजनीतिक समझौता है जिसके अनुसार राज्य के अधिकारों को सुनिश्चित करने के साथ सारे राष्ट्र की एकता को भी सुनिश्चित किया जाता है। यह कथन किसका है? तो ये कथन है डाइसी का। आंसर इसमें सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110 में है, मैकाले लैकी मेन में समानता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी, मैकाले, लैकी और मैन तीनों ने महिला मताधिकार का विरोध किया, जबकि जबकि लॉबोल का तर्क है कि स्त्रियों से संबंधित कानून का निर्माण केवल पुरुषों द्वारा नहीं होना चाहिए। आंसर इसमें आपका बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 111, एक एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के प्रथम प्रतिपादक कौन हैं? तो इसके प्रथम प्रतिपादक हैं हेयर, चूंकि इसी को हेयर प्रणाली भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 112 में है, मतदान की भारित प्रणाली यानी वेटेज का समर्थन किया है। तो मतदान प्रणाली में भारित प्रणाली का समर्थन जो किया है वो किया है जे एस मिल ने।
क्वेश्चन नंबर 113 में है, प्रतिनिधित्व के प्रतिक्रियावादी सिद्धांत का किसने प्रतिपादन किया है? तो सही जवाब आपका होगा हैमिल्टन। क्वेश्चन नंबर 114 में है, राजनीतिक दल को संरचना के संबंध में किसने समिति यानी कि कॉक्स, शाखा यानी कि ब्रांच, प्रकोष्ठ यानी कि सेल और नागरिक सेना यानी मिलिशिया में वर्गीकृत किया गया है? यह सवाल भी रिपीट हो रहा है। सही आंसर आपको पता होगा डुवर्जर ने। क्वेश्चन नंबर 115 में है खोखली <coughs> सॉरी क्वेश्चन नंबर 115 में है खोखली स्वतंत्रता के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? तो इसका सही जवाब होगा C J S Mill. Question number 116 में है 120वीं शताब्दी के आरंभ में राजनीति के समूह सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? 20वीं शताब्दी के आरंभ में राजनीति के समूह सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सही जवाब आपका होगा ए एफ बेंटले, विकल्प ए। क्वेश्चन नंबर 117, निम्न में से किसे एकात्मक राज्य नहीं कहा जा सकता? तो किसको एकात्मक राज्य नहीं कह सकते? तो वो हुए कनाडा। आंसर इसमें आपका सी सही हो जाएगा। इसकी व्याख्या के तौर पर हम लोग देखें तो एकात्मक राज्य में एक केंद्रीय शक्ति के द्वारा सर्वोच्च शक्ति का प्रयोग किया जाता है। France, Belgium, Britain, France, Belgium और ब्रिटेन को एकात्मक राज्य कहा जाता है। कनाडा संघीय राज्य है। तो एकात्मक राज्य किसको नहीं कहा जाता है? तो आंसर <coughs> आपका सही हो जाएगा सी कनाडा। क्वेश्चन नंबर 118 में है नौकरशाही और पूंजीवादी राष्ट्रीयता की अवधारणा का सेंट पॉल निम्नलिखित में से कौन समझा गया है? सही जवाब आपका होगा सी मैक्स वेबर को। क्वेश्चन नंबर 119 में है विकास प्रशासन का मुख्य पंडित निम्नांकित में से कौन समझा जाता है? विकास प्रशासन का मुख्य पंडित कौन है? सही जवाब होगा डी फ्रेडरिक्सन। क्वेश्चन नंबर 120, सूचना अधिकार अधिनियम 2005 <coughs> यानी कि आरटीआई मुख्यतः किस उद्देश्य की सहायता करता है? सही जवाब आपका होगा डी पारदर्शी प्रशासन। क्वेश्चन नंबर 121 में है लीग ऑफ नेशंस का मौलिक सिद्धांत क्या था? तो लीग ऑफ नेशंस का जो मौलिक सिद्धांत है वो है, आंसर नंबर आपका इसमें सी सही होगा, सामूहिक सुरक्षा। आंसर सी हो गया। क्वेश्चन नंबर 122, निम्नांकित में से किसने भारत में स्थानीय सरकारों के लिए ओम्बुड्समैन की स्थापना की सिफारिश किया था? आपके सामने चार विकल्प हैं। सही जवाब आपका होगा प्रशासनिक सुधार आयोग एक।
क्वेश्चन नंबर 123 में है एक्स और वाई के सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किए गए थे? तो एक्स और वाई के सिद्धांत का जो प्रतिपादक है वो है एम सी ग्रेगर ने। सही जवाब आपका हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 124, नूतन लोक प्रशासन यानी नवीन प्रशासन की अवधारणा किसके साथ संबंधित है? सही जवाब आपका होगा डी, मिन्नो बुक मिन्नो ब्रुक सम्मेलन। नवीन लोक प्रशासन की अवधारणा का जो स्टार्टिंग होता है वो फिलाडेल्फिया 1967 और मिन्नो ब्रुक सम्मेलन 1968 से माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 125 और आज के हमारे इस अभ्यास सीरीज का आखिरी सवाल, ग्रेप वाइन का संबंध किससे है? ग्रेप वाइन का संबंध जो है वो है अनौपचारिक संप्रेषण से। व्याख्या के तौर पर आप देख सकते हैं कि ग्रेप वाइन का संबंध अनौपचारिक संप्रेषण से है। अनौपचारिक संप्रेषण के अंतर्गत मित्र मंडली, परिवार के विभिन्न सदस्यों के बीच होने वाला संप्रेषण आता है। यह संप्रेषण अधिकांशतः मौखिक रूप से किया जाता है। तो ये थे वो 75 क्वेश्चंस जो आपकी प्रवक्ता परीक्षा के लिए विशेष रूप से उपयोगी हो सकते हैं। अगले वीडियो में हमारी आपकी फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।